नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं रीजनिंग के पांच बहुत ही अति महत्वपूर्ण प्रश्न। ऐसे प्रश्न जो किसी भी कंपटीशन एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, उन्हीं प्रश्नों को हम यहां पर लेकर आते हैं रोज। तो आज हम यहां पे पांच प्रश्नों को देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में रीजनिंग की playlist की लिंक दी गई है, वहां से आप सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चनों को। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, दिए गए विकल्पों से संबंधित संख्या को चुनिए। तो यहाँ पे क्या दिया है, पाँच स्टार तीन अनुपात चार समानुपात छः स्टार पाँच अनुपात प्रश्नवाचक चिन्ह, यानी कि पाँच स्टार तीन का संबंध जिस प्रकार चार से है, उसी प्रकार छः स्टार पाँच का संबंध किस संख्या से होगा वो यहाँ पे हमें बताना है। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे अगर हम इन्हें जोड़ के देखते हैं, अगर स्टार की जगह हम प्लस मानते हैं तो आठ और तीन ग्यारह होता है, लेकिन यहाँ पे चार दिया है। अगर हम इनका गुणा करते हैं तो कितना होता है, आठ या चौबीस होता है, लेकिन यहाँ पे तो चार है। अगर घटाते हैं तो कितना बचता है, यहाँ पे पाँच बचेगा। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करें, यहाँ जब हमने गुणा किया आठ तिया चौबीस, तो चौबीस में जो अगर हम इकाई के अंक को देखें तो वो इकाई का अंक यहाँ पे हमें लिखा हुआ नजर आ रहा है। तो इसी प्रकार हम ऐसा इसमें भी करके देखते हैं कि छः का गुणा अगर हम पाँच में करें तो छः पंजे की कितना होता है, तीस होता है। अब तीस में इकाई का अंक क्या है, जीरो है, यानी कि इसका आंसर क्या हो सकता है, जीरो। जीरो कौन सा ऑप्शन में दिया है, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन नंबर सी में दिया है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब अगला जो क्वेश्चन है वो दिया है, अगले प्रश्न में हमारे पास अब दे रखा है, यदि पी क्यू के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में है, आर क्यू के पैंसठ मीटर दक्षिण पूर्व में है, तो आर पी के किस दिशा में है। तो सबसे पहले ये दिशा वाले प्रश्नों को हल करने के लिए हमें दिशा की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दिशाएं बना लेते हैं, ये पूर्व, ये पश्चिम, यहाँ पे उत्तर और इस तरफ दक्षिण।
अब यहाँ जो प्रश्न दिया है कि यदि P Q के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में है, तो दक्षिण पश्चिम मतलब कौन सी दिशा है? ये वाली दिशा की बात हो रही है। तो जो ये दिशा की दक्षिण पश्चिम मतलब ये वाली दिशा बीच में लेनी है दक्षिण और पश्चिम के। तो P Q के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में, तो ये जो P है ये इस Q के, Q यहाँ पे बना देते हैं हम, Q के कितने 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में है। और R जो है वो Q के पैंसठ मीटर दक्षिण पूर्व में। तो दक्षिण पूर्व कहाँ पे है? दक्षिण पूर्व ये वाला हिस्सा जो है ये दक्षिण पूर्व है। तो जो R है ये R ये Q के पैंसठ मीटर दक्षिण पूर्व में है। तो अब हमें क्या बताना है कि R P की किस दिशा में है। तो अगर हम इस P के जगह पे दिशाएं बनाते हैं तो ये पूर्व दिशा, ये पश्चिम, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो अगर हम इस आर को देखें तो ये आर पी की कौन सी दिशा में नजर आ रहा है? हमें पूर्व दिशा में नजर आ रहा है, यानी कि पूर्व इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो पूर्व किस ऑप्शन में दिया है? ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हुआ। अब अगला जो प्रश्न है हमारा वो दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए हुए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है। तो यहाँ पे हमें इन्हें क्रम से जमाना है। क्या क्या दिया है? बीज, पौधा, अंकुरण, भ्रूण, फूल और फल। तो हमें इन्हें क्रम से जमाना है। तो सबसे पहले अगर हम देखें क्रम के हिसाब से तो सबसे पहले बीज रहता है, यानी कि हम एक नंबर लिखते हैं पहले। बीज से फिर भ्रूण बनता है, यानी कि चार नंबर। उसके बाद भ्रूण से वो अंकुरित होता है, तो अंकुरित यानी कि तीन नंबर। अंकुरण के बाद वो बनता है एक पौधा, तो पौधा यानी कि दो नंबर। पौधे के बाद उसमें क्या लगते हैं? फूल लगते हैं, तो फूल यानी कि पाँच नंबर। और फूल के बाद लगते हैं उसमें फल, तो फल यानी कि छः नंबर। तो अगर हम यहाँ पे इसे क्रम से जमाया हमने, सबसे पहले क्या लिया हमने? बीज, बीज से भ्रूण बना, भ्रूण से अंकुरण हुआ, अंकुरण से पौधा तैयार हुआ, पौधे में फूल लगे और फूल के बाद फल। तो ये हमारा ये क्रम रहा। तो अब ये एक चार तीन दो पाँच छः ये कौन से ऑप्शन में हमें दिया है? एक चार तीन दो पाँच छः ये ऑप्शन नंबर ए में दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। अब अगला प्रश्न हमारा, अगला प्रश्न BLOOD relation का है। यहाँ पे क्या दिया है, अगर एम जेड की बहन है, हम यहाँ से सॉल्व करते जाते हैं। एम जो है वो जेड की क्या है, बहन है, तो एम बहन है मतलब ये इस पे हम माइनस लगा देते हैं। फीमेल के लिए हम माइनस लगाएंगे, मेल के लिए प्लस। तो एम जो है वो जेड की क्या है, बहन है, तो एम पे हमने माइनस लगा दिया। और जेड जो है वो पी की पत्नी है, ये जो जेड है ये किसकी पत्नी है, पी की पत्नी है। तो जेड पत्नी है यानी कि इस पे भी क्या लगेगा, माइनस। किसकी पत्नी है, पी की, तो ये पी पुरुष हुआ इसलिए इस पे लगा दिया हमने प्लस। अब पी ए का बेटा है, तो ये जो पी है ये किसका बेटा है, ए का बेटा है, इस ए का बेटा है ये पी। तो जेड का ए से क्या संबंध है, अब हमें क्या बताना है कि जेड का ए से क्या संबंध है वो बताना है। तो अगर हम देखें तो ये पी तो इस ए का बेटा है और ये बेटे की क्या है, पत्नी है जेड। तो बेटे की पत्नी कौन हुई, तो बहू, बहू यानी कि पुत्रवधू। तो इसका जो सही आंसर है वो पुत्रवधू यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट हो जाएगा। तो इसका आंसर किस प्रकार आया है हमारे पास, सबसे पहले हमने क्या किया, एम जेड की बहन है, तो ये एम को हमने बहन बताया जेड की, इसलिए एम पे माइनस लगाया था। फिर लिखा था जेड पी की पत्नी है, तो ये जेड जो है ये पी की पत्नी है, तो जेड पत्नी है इसलिए इस पे माइनस लगाया, और पी की पत्नी है तो पी तो पुरुष हुआ इसलिए इस पर प्लस लगा दिया। अब पी ए का बेटा था, तो ये जो पी था ये इस ए का बेटा था, तो अगर ये पी ए का बेटा है तो बेटे की पत्नी क्या लगेगी, पुत्र वधू। तो इसलिए ये ए और जेड में क्या संबंध है, जेड ए का क्या लगेगा, पुत्र वधू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हुआ इसका। अब आज का सवाल देख लेते हैं हम। आज का सवाल आपके लिए यहाँ पे दे रखा है, नीचे एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद रिक्त है, दिए गए विकल्पों में सही विकल्प चुन चुने जो दिए गए अनुक्रम को पूरा करें। दो तीन सात छियालीस, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह है। इस प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह कौन सी संख्या आएगी इन चार ऑप्शन में से, वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर इसका पूरा सॉल्यूशन देखना चाहते हैं इस क्वेश्चन का, तो आप हमारे रीजनिंग के पार्ट नंबर 33 को देख सकते हैं, उसमें दूसरे क्वेश्चन में आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो अब आगे के क्वेश्चनों के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।